पर रिशरब पंक रिद्धिमान सागी जगा दूसरी टेस्ट में टीम की विकिट कीपिंग सोपी गई थी और इसके बाद वो तीसरे टेस्ट में भी जिम्मेदारी निभा रहे हैं वो श्रणी टेस्ट के दोरान रिशरब पंक उस वक्ट चरचा में आ गए जब उन्होंने औस्टेले के युवा बलेबाज पुकोवस्की के दो कैच तीन ओवर के अंदर ही छोड़ दिये रिशब पन दुआरा कैच छोड़े जाने के बाद उन्हें जम कर ट्रॉल भी कर दिया गया वहें पिछले कुछ सालों से टीम इंडिया के लिए टेस्ट किरकेट में विकेट किपिंग की तौर पर रिद्यमान शाह पहली पसंद रहे हैं हाला कि साह की गयर मौजुदगी में रिशब को मौके मिले और उन्होंने कुछ अच्छी पारियां भी खेली लेकिन शाह के आने के बाद वो दूसरे नंबर पर ही रह गए इस बार जब शाह ऑस्टेले के खिलाब पहले टेस्ट में रट बनाने में सफल नहीं रहे तब उन्हें डॉप करके रिशब पंद को मौका दिया गया वही रिशब पंद बॉक्सिंग टेस्ट मैच के दोरान मेलबर्न में भी थोड़ा असहेल्स दिखे थे खास दोर पर दब जब वो आराश्विन और रविद्र जड़ेजा की गेंद बाजी पर कीपिंग कर रहे थे अब इसी तरह की परेशानी का सामना वो शिड़नी में भी करते दिखाई दे रहे हैं और उन्होंने विल पुकोवस्की का कैच दो बार छोड़ा एक बार उन्होंने आराश्विन की गेंद पर तो दूसरी बार मौमद सिराज की गेंद पर पुकोवस्की का कैच टपका दि दो बार जीवनदान मिलनी के पाद, विल ने 110 किंदों पर 22 टरन की पारी गेली, ये उनका डेवी टेस्ट में था और उन्होंने अपने पहले ही टेस्ट में, पहली पारी में अर्दशा तक भी चड़ दिया, LD Newsroom की रिपोर्ट